राम राम किसान भाइयों, नमस्कार, सत श्री अकाल। मेरा परिचय रामलाल गुदारा, Kisaan Pathshala चैनल से। किसान भाइयों, खेतीबाड़ी से संबंधित वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दी जा रही है। हमारे किसान देश किसान किसान भाइयों, जानकारी खरीफ फसलों के बारे में आपको इसलिए उपलब्ध कराई जाती है ताकि किसान आत्मनिर्भर बने और जो भी इनपुट्स खेतीबाड़ी में यूज़ कर रहे हैं समय उसको देखे और उसके रिजल्ट देखे। Bt cotton का समय चल रहा है। Bt cotton में आज हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होगा किसान भाइयों। crazytop के बारे में बात करेंगे। कई किसान भाइयों के फ़ोन कॉल और वीडियो के माध्यम से, चैनल के माध्यम से पूछ रहे हैं, बंदर पंजा हो गया, मोर पंजा हो गया, उसके बारे में थोड़ा सा बताएं। तो ये crazytop जो होता है किसान भाइयों, खरपतवार नासी, शाकनाशी या वीडीसाइड जो हम छिड़कते हैं उसके इफेक्ट के कारण होता है। या तो हमने ड्रम को अच्छी तरह से साफ नहीं किया है, ड्रम के माध्यम से वीडीसाइड आ जाता है, या किसान भाइयों हमारे जो पूर्व में रबी फसल में हमने कोई स्प्रे की तो वहाँ पर कोई ढक्कन, ढोलकी से संबंधित कोई उसमें जाली वगैरह रह जाती है तो वहाँ टू फोर डी का इफेक्ट आ जाता है। उससे है जो क्रॉप के अंदर बंदर पंजा जैसी समस्या हो जाती है। टू फोर डी एक हार्मोन है किसान भाइयों, ऑक्सीजन हार्मोन के अधिकता के कारण ऐसा होता है। दूसरे किसान भाई कई बार ड्रम से शाकनाशी जो करते हैं, अन्य नदी नाशक चाहे ग्वार में कर रहे हैं, चाहे उन्होंने सरसों में किया है, तो वो ड्रम अच्छी तरह से साफ नहीं करते हैं। दूसरे जो हर्बिसाइड होते हैं उनमें सल्फोनिल यूरिया ग्रुप होता है, वो अपना इफेक्ट है फसल के ऊपर दिखा देता है, क्योंकि वीड है वो तो उसके अंदर ए एल एस एंजाइम होता है, वो तो वीडीसाइड को पचा लेता है, लेकिन कॉटन क्रॉप है इसमें जो चौड़ी पत्ती लीफ होती है उसके कारण वो पचा नहीं पाता और crazytop की समस्या हो जाती है, जिसे बंदर पंजा की समस्या हो जाती है। किसान भाइयों, बहुत ही जो बंदर पंजा या crazytop है उत्पादन को प्रभावित करता है। यदि इसका ज़्यादा वीडीसाइड का असर हो जाए तो किसान भाइयों इसके कारण हमारी उपज है वो लगभग 30 से 40 प्रतिशत बहुत ज़्यादा अगर प्रभावित हो जाती है crazytop बंदर पंजा मोर पंजा से, तो हमारी उपज है वो लगभग 60 से 70 प्रतिशत भी प्रभावित हो जाती है। तो पहली बात तो हम सावधानी रहें, विजिलेंट रहें, सतर्क रहें। वीडीसाइड का कोई ड्रम है, कोई अपने उसकी ढोल की नलकी है या ढोलकी है छोटी, तो उसको पहले यूरिया से अच्छी तरह साफ करें और उसको सुरक्षित कहीं पर रखें। वीडीसाइड अपना पुराना कहीं जो स्टोर के अंदर पड़ा है तो कहीं भी अपने रस चूसने वाले कीड़ों की दवाई है या सुंडी के साथ उसका अटैचमेंट कहीं भी नहीं होना चाहिए। फिर भी गलती से यदि किसी किसान भाई ने वीडीसाइड का स्प्रे हो गया है, तुरंत पता लग जाता है, 2-3 घंटे लग जाते हैं उसको, तो उस पर पहले खाली पानी की स्प्रे करें। और गंदला पानी जो आजकल बारिश का मौसम चल रहा है, नहर में आ रहा है या नाली बेल्ट में कहीं भी है गंदला पानी, तो उसका स्प्रे करें। जैसे ही वीडीसाइड के पास मिट्टी लगती है तो उसका प्रभाव कुछ प्रतिशत, 50 प्रतिशत कम हो जाता है।
अब जो हमारी बात आती है crazytop के ऊपर, हम उसका क्या इलाज कर सकते हैं। crazytop जब भी हो जाता है तो किसान भाइयों सबसे पहले हमें bluecopper का उसमें स्प्रे करना है। फंजीसाइड का जो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है वो हमें दो ग्राम एक लीटर पानी में लेना है। साथ में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन या बैक्टीरिमाइसिन आ रहे हैं बीस ग्राम की पुड़ी, वो आप सौ लीटर पानी में ले सकते हो। और सौ लीटर के पानी के अंदर 200 ग्राम आपने कॉपर ऑक्सीक्लोराइड लेना है, अच्छी तरह घोल बना करके उसका स्प्रे करना है पहला स्प्रे। और दूसरे स्प्रे की अप, यदि अपने बात करें तो किसान भाइयों काफ़ी फील्ड में हमने कराया और अच्छी तरीके से वो ठीक भी हो गया है। उसमें है जो magnizesulphate आता है M N S O four, वो हमें लेना है दूसरी स्प्रे के अंदर पाँच ग्राम, यानी सौ लीटर अपना पानी है तो उसमें पाँच सौ ग्राम मिलाना है। साथ में उसमें ग्लूकोन डी अपने को मेडिकल शॉप से मिल जाएगा, वो अपने को तीन ग्राम एक लीटर पानी में मिलाना है। सौ लीटर है तो तीन सौ ग्राम ग्लूकोन डी, ये ज़्यादा महंगा नहीं है, लगभग बीस पच्चीस रुपये का अपने को सौ ग्राम मिल जाएगा। तो तीन सौ ग्राम किसान भाइयों दो नंबर पर ये मिलाना है। उसके अंदर साथ में chilitedzinc मिलाना है उसके अंदर सौ ग्राम। इसका हमने दूसरा स्प्रे करना है किसान भाइयों लगभग दो दिनों के अंतराल पर। और दो दिनों के अंतराल पर हमने तीसरा जो स्प्रे करता है अपने घरों में जो पुताई के लिए आता है chuna है कैल्शियम ऑक्साइड, उसको आप किसी मिट्टी के बर्तन में शाम को भिगो दें। सौ लीटर पानी के लिए दो किलो ढाई किलो तक भी ले सकते हैं, हमारी क्रॉप कैनोपी ज़्यादा है। तो तीसरा स्प्रे इसका हमें करना है तो crazytop से हमें निजात मिलेगी। कहीं ज़्यादा हो गया था उसको ऊपर से टूसों को थोड़ा सा तोड़ दें, नए पत्ते आपको बिल्कुल ही सही मिलेंगे। ये जो हमने तीन स्प्रे कराना है कराया, इसको हमें पुनरावस्था में यानी दोबारा फिर एक बार और रिपीट करना है। एक बार आपको पुनः बताते हैं, सबसे पहले bluecopper स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, दूसरे स्प्रे में हमने जो लेना है वो M N S O four magnizesulphate, magnesium sulphate नहीं लेना है। मैग्नीशियम सल्फेट तो सस्ता है, पच्चीस से तीस रुपये किलो है। मैग्नीज सल्फेट आपको थोड़ा सा महंगा मिलेगा, दुगने रेट में पचास से साठ रुपये किलो। ये आपको है जो पाँच सौ ग्राम सौ लीटर पानी में। साथ में किसान भाइयों आपको लेना है chilitedzinc, ये दो नंबर स्प्रे। तीसरे में अपने को कड़ी के पानी की स्प्रे करनी है। मिट्टी के बर्तन में सौ लीटर पानी है तो उसमें दो से ढाई किलो आपको रात को भिगो देनी है, सुबह उसका निथार करके अपने पानी काम में लेना है। तो ये जो crazytop की समस्या थी इससे हम बच सकते हैं। थोड़ी सावधानी रखें, यदि हवा चलती है अपने एक दो बीघा में हुआ तो ये लंबे एरिया में फैल सकता है, तो इसमें ये स्प्रे करेंगे तो आपको निश्चित रूप से इस जो crazytop है, बंदर पंजा मोर पंजा, इससे आपको निजात मिलेगी और हमारी कॉटन की क्रॉप है वो सुरक्षित रहेगी। किसान भाइयों, हमारा जो उद्देश्य होता है किसान को नित नई जानकारी देनी, जिससे उसकी उपज बढ़े, किसी तरीके का उसमें उसको लॉस नहीं हो, उससे हमारे देश का आर्थिक विकास होता है। जय जवान जय किसान, राम राम जी।